नमस्कार जय हिंज जोहार जय शत्तिजगर संगवारीमन आज मैं आप सभी का दोस्त प्रांजा जय स्वाल आपके सामने फिर एक नय और सधी पाउधा लेकर आया हूँ सत्या नासी के आयर्वेदी गुड़ों को जानने के लिए हमारे वीडियो को पूरा देखे अन्यत्था आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा धन्यवाद आज मैं जो पाउधा के बारे में जानकारी लेकर आया हूँ आप सभी लोग इसे देख कर पहचान चुके होंगे इसे संस्कृत में कटू परणी और हिंडी में सत्या नासी के नाम से इसे जाना जाता है कहीं कहीं पर इसके तोड़ने पर इसमें सोने के समान दूध निकलते हैं इस करण से इसे स्वयन चीरी के नाम से भी जाना जाता है उडिया में इसे काटा कुसुमुकवा और उर्दू में ब्रह्म डंडी के नाम से जाना जाता है गुजराती में दारूडी के नाम से जाना जाता है और इसका अंग्रेजी नाम यलो लिथिमस है 36 गड़ी में हम इसे भसकटईया के नाम से जानते हैं इसके बाहँ सरूप की बात की जाए तो इसकी लंबाई एक से दो फीट या दो मीटर तक की उचाई होती है ये छीर युक्त वर्सी और काटों से युक्त होती है इसके कंड चिकने और काटे युक्त तथा मुलायम होते हैं इसके पत्र सरल वृत हीन 7.5-18 cm लंबे स्वेत वर्ड और सिराओं से युक्त अनेकों खंड में विभकत होते हैं किनारों पर काटे इसके फूल, पीले और सफेद रंग दो प्रगार के होते हैं तथा इसके फल अंडाकार होते हैं काटों से युक्त होते हैं तथा बीज, असंख, छोटे, भूरे, कृष्णमान के होते हैं ये एक से दो मिलिमीटर व्यास के गोलाकार गहरे जालिकावत होते हैं तथा इसका पूसकाल फरवारी से अगस्त तथा फल काल नवंबर से अप्रेल तक रहता है आजुरवेदिक गुर धर्मों की बात की जाए तो सत्यानासी कफ पित सामक होता है तथा इसके मूल, मुत्रल और निंद्रा कारक होते हैं इसके बीज, विरेचक और वामक और वेद सामक होते हैं सत्यानासी के अईरुवेदिक गुरों की बात की जाए तो नेत्र रोगों में नेत्र सम्मंधित किसी भी प्रकार के रोग होने पर आखो के दर्द, मुत्या बीन, आखो का जलन, आखो में लालिमा, सिलाउनी होने पर एक ग्राम सत्यानासी के दूद को पचास मिली गुलाब जल को मिला कर प्रती दिन दो बार एक एक दो दो बुन नेत्र में डालने से नेत्र का सूजन, नेत्रों की लालिमा और यहां तक की सिलाउनी, बिलाउनी और मुत्या बिन दूर हो जाते हैं यदि किसी को खासी हो या फिर टीवी की बीमारी हो तो सत्यानासी के पंचांकरश निकाल कर उसे आग में उबालना चाहिए जब यह रबडी की समान काढ़ा हो जाए तो पचांगा पांस सो मिली रस रहे तो इसमें 600 ग्राम पुरानी गुड तथा 20 ग्राम राल मिलाकर खराल करें तथा 200 ग्राम मिली ग्राम की गोली बनाकर एक गोली दिन में तीन बार गर्म पानी के साथ लेने पर दमे और स्वास सम्बंधित रोगों में इलाज में फाइदा होता है इसके अलावा सत्यानासी को उदर रोग और मुत्र सम्बंधित रोगों में इसका प्रयोग बहुत ही अत्यधिक चमतकारी देखा गया है उपेट में दर्द होने पर सत्यानासी के तीन से पांच मिली दूद को दस ग्राम घी के साथ मिला कर पीने से उदर सूल कर समन होता है तथा पेट में जल भराव होने जलामधित रोग होने पर पांच से दस मिली सत्यानासी के पंचांग के स्वारस को दिन में तीन से चार ब तो दस मिली गिलोई के रस में सत्यानासी की आठ से दस बुन डाल कर प्राता और साया पीने से पीलिया रोग कमला रोग दूर हो जाता है। दात, खाज, खुजली, और चर्म, रोग, संबंधित, किसी भी प्रागार की बिमारी या पुराने घाउ जो कभी भरते ना हो तो सत्यानासी के पत्ते के रस को एरेंडी के तेल और नमक डाल कर उप्योग करने से ठीक हो जाते हैं। यदि किसी को सफेद दाग हो तो सत्यानासी के पीले फुलों को पिस कर लगाने से सफेद दाग दूर हो जाते हैं। सत्यानासी का यह सबसे ज़्यादा चमतकारी प्रेयोग यह है कि किसी को बाँचपन यह आसिग्र पतन यह धात रोग का मरीज हो तो इसके सत्यानासी के जड़ के पाउडर बना कर के बरगत के दूद मिला कर कि इसको खुब गोटना है। और इसके घोटाई करने के पस्चाद बंगला पान के रस मिला करके फिर घोटना है घोटने के बाद जब ये सुखने लगे तो इसे गोली बना करके सुबह सामुपयोग करने से किसी भी प्रकार का बांजपन, सिग्र, पतन, धात, रोग, दुर हो जाता है इसका प्रयोग करन से किसी भी निसंतांदम पत्तियों का संतान अवस्य ही होगी अता दोस्तों आप सभी को हमारी वीडियो कैसे लग रहे है क्रिप्या कमेंट करके जरूर बताएं और इसी प्रकार के नए नए और सधी जड़ी बूटी के बारे में जानने के लिए हमारे यूटूब चैनल सी धन्यवाद जै हिन जै जोहार जै छतिर गड़